हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। जब मार्केट के अंदर आप trading करोगे, जैसा मार्केट के बारे में सोचोगे मार्केट वैसा ही करेगा। आपको लगेगा मार्केट ऊपर जाना चाहिए, मार्केट ऊपर जाएगा। आपको लगता है मार्केट नीचे आना चाहिए, मार्केट नीचे आएगा। आपको लगता है कि इस रेजिस्टेंस का मार्केट को ब्रेकआउट दे देना चाहिए, मार्केट ब्रेकआउट भी देगा। लेकिन ये तब तक चलेगा जब तक आपकी एंट्री नहीं होगी। जब आपकी एंट्री हो जाएगी, मार्केट ने जो ब्रेकआउट दिया था वो सस्टेन नहीं करेगा, आपके मार्केट अपोजिट चलने लगेगा, मार्केट साइडवेज हो जाएगा, नियर बाई एसएल के आसपास ट्रेड करने लगेगा। और आपको ऐसा भी लग सकता है कि आपकी जो पोजीशन है उसे कोई ना कोई देख रहा है, जिसके कारण वो आपका एसएल खाने वाला है। अब देखिए इससे होगा क्या, आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफी लो हो जाएगा, उस ट्रेड में आपको डर लगने लगेगा और मे भी आप उस ट्रेड को होल्ड ना कर पाओ, क्योंकि आपको लगेगा आपका एसएल खाने वाला है मार्केट। लेकिन इस बिलीव को आप मार्केट में बिल्कुल निकाल दीजिए माइंड से कि मार्केट में आपने वहां पे पोजीशन बना रखी है, आपने वहां पे एसएल रख रखा है, इसलिए मार्केट ऊपर या नीचे आने वाला है। क्योंकि अगर आप निफ्टी, bank nifty या कोई अच्छे स्टॉक्स में अगर आप ट्रेड कर रहे हो तो वहां पे लाखों लोगों ने वहां पे पोजीशन बना रखी है, पैसा लगा रखा है। तो केवल आपने वहां पे पोजीशन बना रखी है इसलिए मार्केट ऊपर नहीं जाता। वहां पे मेजोरिटी ऑफ पीपल ने उस प्रकार की पोजीशन बना ली है तो मार्केट ऊपर नीचे हो सकता है। अब देखिए आपकी कोई पोजीशन देख रहा हो नहीं देख रहा हो उसकी चिंता आप मत कीजिए, आप केवल क्या है अपने प्रोसेस को फॉलो कीजिए। कभी ना कभी आपके साथ ऐसा भी होगा कि मार्केट में आपका ठीक ठाक प्रॉफिट चल रहा है, आपके अकॉर्डिंग चल रहा है मार्केट, लेकिन वहां पे भी आपका कॉन्फिडेंस बन नहीं पा रहा, आपको डर लग रहा है, क्योंकि आपको बहुत सी बातें पता चल गई, आपको एसएल हंटिंग का पता चल गया, आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस कैसे देखना होता है उसका पता चल गया, ऑप्शन चैन को कैसे रीड करना होता है उसका पता चल गया है, मार्केट में कैंडल स्टिक पे कैसे काम किया जाता है वो पता लग गया है। तो उससे होगा क्या, मान लेते हैं मार्केट यहाँ पे 34,000 के आसपास आया हुआ है और आपने गलती से ऑप्शन चैन को देख लिया और वहां पे आपने देखा कि यहाँ पे तो बहुत ही अच्छा ओआई बना हुआ है, जिसके कारण मार्केट यहाँ पे एज ए रेजिस्टेंस काम करेगा। उसके बाद मार्केट ने यहाँ पे छोटा मोटा एक रेड कैंडल भी बना दिया, तो आपने टारगेट भी लगा रखा था, आपने एसएल भी लगा रखा था, लगा रखा था, लेकिन केवल यहाँ पे एक रेड कैंडल बन गया और आपने ऑप्शन चैन को रीड कर लिया, उसके कारण आपका कॉन्फिडेंस इतना लो हो जाएगा कि आप मार्केट के अंदर ट्रेड काट लोगे अपनी या अपोजिट ट्रेड बना लोगे। और जो सबसे बड़ी गलती होगी उसके बाद मार्केट आपके अकॉर्डिंग भी चलेगा और जो आपने पहले जो टारगेट डिसाइड किया था वो भी अचीव होगा। और उसके कारण क्या होगा, आपको गलती फीलिंग होगी, आपको ऐसा लगेगा आपने पता नहीं क्या गलती कर दी है। उसके कारण मे भी आप ओवर ट्रेड करो या आपको आगे आने वाले समय में उस लेवल का कॉन्फिडेंस नहीं बन पाएगा जो आपने आदत अपने अंदर डाल ली है। तो मैं कहना क्या चाहता हूं, मैं कहना सिंपल यही चाहता हूं कि जब आपकी trading में एंट्री हो जाए उसके बाद भूल जाइए कि ऑप्शन चैन में क्या बन रहा है, भूल जाइए कि स्टॉप लॉस हंटिंग आपको क्या कह रहा है, भूल जाइए कि सपोर्ट रेजिस्टेंस कहां पे बना हुआ है, क्या कैंडलस्टिक बन रहा है। उसके बाद एक स्ट्रिक्ट प्लान बना जी बना लीजिए कि मुझे टारगेट अचीव करना ही है या फिर मेरा मार्केट ऐसा ले जाए। तो उससे क्या होगा कि अब मैं कहता हूं कि इसमें टाइम लगेगा, ऐसा नहीं कि आपको आप कल जाओगे मार्केट के अंदर ऐसा करोगे प्रोसेस तो आपको अंदर कॉन्फिडेंस आ जाएगा।
लेकिन अगर ये नहीं करोगे तो वो आपका कॉन्फिडेंस बन नहीं पाएगा, और अगर ये करोगे तो बिल्कुल डेफिनेटली श्योरिटी के साथ मैं आपको कहने वाला हूं कि कॉन्फिडेंस बन जाएगा। टाइम लगेगा लेकिन कॉन्फिडेंस इसी प्रकार आता है मार्केट के अंदर। और आपके पास कोई रास्ता नहीं है, जब तक आप टारगेट के अकॉर्डिंग निकलना नहीं सीखोगे मार्केट के अंदर, तब तक आप जो मर्जी कुछ भी सीख लो, किसी का कोर्स वगैरह ले लो, मैं आपको कुछ भी सिखा दूं, आपको कॉन्फिडेंस मिल नहीं पाएगा मार्केट में जब तक आप टारगेट को निकालना नहीं सीखोगे। टारगेट को बड़ा करना छोड़ दीजिए, टारगेट के अकॉर्डिंग निकलना सीख लीजिए। आप 10 टारगेट अचीव कर लेना, आपको कंटिन्यू ट्रेड में प्रॉफिट होगा, उससे ज्यादा कॉन्फिडेंस आपको मिलेगा कि आपने टारगेट के अकॉर्डिंग निकलना सीख लिया है। और देखिए कुछ ना कुछ ऐसी भी गलतियां होती है जो जाने अनजाने में हम कर देते हैं, जिन्हें हमें नहीं करना चाहिए था, उसके कारण भी हमारा जो कॉन्फिडेंस होता है वो काफ़ी लो हो जाता है। जैसे मैं आपको एक रियलिटी की बात बताता हूँ कि मैं मुझे सेटअप बनाने की बहुत आदत है, मैं अभी भी कुछ ना कुछ सेटअप बनाता रहता हूँ मार्केट के अंदर। तो पहले क्या किया था मैंने, काफ़ी ऐसे सेटअप बनाए जिसमें मुझे लगा कि 100% मेरा प्रॉफिट होने वाला है, मार्केट मुझे लॉस दे ही नहीं सकता। तो मार्केट में मैंने वहाँ पे कैपिटल लगा दिया। तो कैपिटल अगर आपने जल्दी से इंक्रीज कर लिया या अचानक से कैपिटल लगा दिया किसी सेटअप पे बिलीव करके, तो वहां पे आपका बहुत बड़ा लॉस भी हो सकता है। क्योंकि मार्केट में देखिए रियलिटी में ट्रेड करना और जस्ट एक सेटअप को देखना बहुत डिफरेंस है इसमें। आपको समझ में आ जाएगा जब आप कोई सेटअप बनाओगे, उस पर आप ट्रेड करोगे और उसके ऊपर आपका कैपिटल अगर आप अचानक से इंक्रीज कर देते हो तो वहां पे देखिए साइकोलॉजी तो हिट करता ही करता है, चाहे आपके पास कितना भी पैसा हो, लेकिन वो गड़बड़ तो करता ही है थोड़ा बहुत। तो इसलिए आपको क्या करना है, जब भी आप कोई सेटअप बनाओ अच्छे से टेस्ट करो। मान लेते आप यहाँ पे कोई सेटअप पे टेस्टिंग कर रहे हो, आपका 2-3 महीने प्रॉफिटेबल आप बन गए, तो तुरंत आप यहाँ पे कोई जॉब वगैरह अपना बिजनेस वगैरह नहीं छोड़ सकते। क्योंकि देखिए कोई भी सेटअप होता है ना, वो 2-3 महीने एक पर्टिकुलर मार्केट कंडीशन में काम कर सकता है, लेकिन वो कंटिन्यू करेगा इसकी कोई गारंटी नहीं होती। इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसको थोड़ा लॉन्गर टर्म पे थोड़ा सा मार्केट की कंडीशन को देखकर टेस्ट करना होता है कि मार्केट में क्या एक्चुअल में सही तरह से काम करता है या जस्ट एक मार्केट कंडीशन में काम करता है। तो वो आपको ध्यान रखना होता है। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जब भी आप कोई सेटअप बनाओ वहां पे आप ये देखते रहो कि बाई कितना दे रहा है, सेलिंग कितना दे रहा है, मार्केट कैसा था, साइडवेज था, तो ये सब बातें नोटिस करनी पड़ेगी। जब आप इन सब बातों को नोटिस करके आप फिर फुल टाइम ट्रेडर बनोगे तब आपको कोई नहीं रोक सकता। लेकिन अगर आपको डायरेक्टली लगा कि यहाँ पे कोई सेटअप है जो 100% काम करेगा या 80% काम करेगा, 70% काम करेगा, रिस्क आप 1 बाई 1 2 रख लेना, तो वो काम नहीं कर पाएगा जब तक आपकी साइकोलॉजी उसके साथ सही से नहीं बैठ पाएगी। क्योंकि वहां पे होता क्या है, जब हमें कोई फोर्सफुली मार्केट में trading करना होता है या फोर्सफुली मार्केट में प्रॉफिट निकालना होता है, तो वहां पे हम ज्यादा से ज्यादा क्या करते हैं, संभलने की कोशिश करते हैं, ज्यादा से ज्यादा चीजों को फॉलो करने लगते हैं। और जहां पे हमारे पास 100 प्लान एग्जीक्यूट करने के लिए होते हैं तो वहां पे कुछ ना कुछ गलतियां हम कर देते हैं। केवल हमारे पास एक प्लान होता है तो वहां पे गलतियां नहीं होती, जब हमारे पास 100 प्लान होते हैं ट्रेड करने के लिए तब हमसे गलती होती है। तो ऑलवेज अपने आप को डिसिप्लिन रखिए, अपने आप को टारगेट के अकॉर्डिंग निकालना सीखिए, अपने आप को एसएल के अकॉर्डिंग निकालना सीखिए। स्टॉप लॉस को इस प्रकार रखिए कि आपको रिस्क रिवार्ड मेंटेन रहे, आपको रात को नींद आ जाए। ऐसा नहीं कि मार्केट के अंदर आप दस हज़ार रुपये का लॉस लेके बैठे हो और उतना ही आपका इनकम है, तो आपको रात को नींद नहीं आएगा। फिर आप जो मर्जी कर लो, मार्केट में आपको trading में सफल होने के लिए टाइम बहुत ज़्यादा लगने वाला है। तो इसलिए अच्छा है कि इन बातों को कॉन्फिडेंस के साथ अगर आप देखिए, दिन का सौ रुपये भी कमाओगे ना तो भी आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाएगा, आप दस रुपये भी कमाओगे तो भी कॉन्फिडेंस आएगा। लेकिन आप कमाओ तो सही, पहले ही आप दस हज़ार रुपये कमाने की सोच रहे हो तो वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है। आपका पास कैपिटल कितना भी हो, छोटा हो बड़ा हो, चल जाएगा, लेकिन आपका लॉस बड़ा नहीं होना चाहिए और टारगेट के अकॉर्डिंग आप निकलते रहिए। आपको एक्सपीरियंस के साथ साथ आपको इन चीज़ों को पता लग जाएगा कि मार्केट में आपको कैसे काम करना है, और धीरे धीरे आपको पता भी नहीं लगेगा, आप धीरे धीरे ट्रेडर बन जाओगे। सेटअप वगैरह बनाते रहिए, आपके पास एक सेटअप है फिर भी एक सेटअप बनाते रहिए, उसको थोड़ा थोड़ा टेस्टिंग करते रहिए कि क्या है, थोड़ा बहुत छोटा मोटा कैपिटल लगाते रहिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन डायरेक्टली किसी सेटअप को ये देखकर कि ये सौ परसेंट काम करने वाला पूरा कैपिटल लगा देता हूँ, बिल्कुल भी मत कर लेना। मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूँ कि मैंने ऐसी बहुत सी गलतियां की है जहां पे मुझे लगा कि ये सौ परसेंट काम करेगा और बहुत बड़ा लॉस वहां पे मैंने खाया है। तो इससे अच्छा है कि आप उन गलतियों से सीखो, और अगर आपने वैसा किया, देखिए मैंने तो अपने आप को संभाल लिया कैसे भी, वो एक अलग रीज़न है, अलग बात है, लेकिन आप में भी उस तरह अपने आप को ना संभाल पाओ, मैं भी आप अपने आप को trading से बाहर ही निकाल लो या आप trading में बहुत बड़ा लॉस ले लो। तो इससे अच्छा है कि छोटी छोटी बातें नोटिस करके चलो, छोटा छोटा चेंज आपको ट्रेडर बनाएगा, बड़ा बड़ा प्रॉफिट आपको ट्रेडर कभी भी नहीं बनाता। तो पहले आपके अंदर कॉन्फिडेंस आना चाहिए trading का, चाहे आप छोटे कैपिटल से ट्रेड करो, छोटे प्रॉफिट से ट्रेड करो, छोटे लॉस से ट्रेड करो, बहुत बड़ा लॉस और बहुत बड़ा प्रॉफिट की आवश्यकता नहीं है मार्केट के अंदर। तो इस प्रकार मार्केट के अंदर आपको काम करना है। धन्यवाद।